क्वेश्चन नंबर वन, किस भारतीय बैंक की सबसे अधिक शाखाएं हैं? आपके ऑप्शन हैं A Sind bank, B Punjab national bank, C Bharatiya state bank, D Maharashtra bank. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी भारतीय स्टेट बैंक। भारतीय स्टेट बैंक की भारत में सबसे अधिक शाखाएं हैं। क्वेश्चन नंबर टू, मनुष्य के खून में कौन सा धातु पाया जाता है? आपके ऑप्शन है ए सोना, बी तांबा, सी लोहा, डी चांदी। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी लोहा। मनुष्य के खून में लोहा पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर थ्री, नीरज चोपड़ा का संबंध किस खेल से है? आपके ऑप्शन है A hockey, B javelin throw, C football, D cricket. आपका सही जवाब होगा option number B javelin throw. Neeraj Chopra javelin throw के खिलाड़ी हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, अंडों के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? आपके ऑप्शन है ए पहला, बी दूसरा, सी तीसरा, डी पांचवा। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी दूसरा। अंडों के उत्पादन में भारत का विश्व में दूसरा स्थान है। क्वेश्चन नंबर फाइव, हड़प्पा सभ्यता की खोज की थी। आपके ऑप्शन है A M M Vats, B Rakhal Das Banerjee ने, सी दयाराम साहनी ने, डी अन्य। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी दयाराम साहनी ने। हड़प्पा सभ्यता की खोज दयाराम साहनी ने की थी। क्वेश्चन नंबर सिक्स, उत्तर प्रदेश की राजकीय मिठाई कौन सी है? आपके ऑप्शन है ए जलेबी, बी समोसे, सी रसगुल्ले, डी लड्डू। आपका सही जवाब होगा option number A jalebi. Uttar Pradesh की राजकीय मिठाई जलेबी होती है। क्वेश्चन नंबर सेवन, भारत का पहला सोने का एटीएम कहाँ खोला गया है? आपके ऑप्शन है A Delhi, B Mumbai, C Gujarat, D Hyderabad.
आपका सही जवाब होगा option number D Hyderabad. Bharat का पहला सोने का एटीएम हैदराबाद में खोला गया है। इसमें से सोने के सिक्के निकलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट, ऐसा कौन सा जीव है जिसकी पांच आंखें होती हैं? आपके ऑप्शन है ए चींटी, बी हाथी, सी मधुमक्खी, डी मच्छर। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी मधुमक्खी। मधुमक्खी की पांच आंखें होती हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, इंस्टाग्राम किस देश की कंपनी है? आपके ऑप्शन है ए जापान, बी चीन, सी अमेरिका, डी भारत। आपका सही जवाब होगा option number C America. Instagram America की कंपनी है। क्वेश्चन नंबर टेन, नहाते समय पेशाब लगना किस बीमारी का लक्षण है? आपके ऑप्शन है ए पथरी, बी बवासीर, सी कैंसर, डी इन्फेक्शन। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी इन्फेक्शन। दोस्तों, नहाते समय पेशाब लगना किसी बीमारी का लक्षण नहीं है, लेकिन यदि ऐसा होता है तो इन्फेक्शन होने के चांस रहते हैं। तो दोस्तों, ये थे GK के टॉप टेन क्वेश्चन। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे ऐसे ही इंपॉर्टेंट और हेल्पफुल वीडियोज आप लोग को हमेशा हमारे चैनल पर देखने को मिलती रहें। Thanks for watching.